हेलो स्टूडेंस वेलकम बैक टो हिंदी मिरर चैनल सभी स्टूडेंस का हिंदी मिरर प्रफिर से स्वागत है अभी जो कंटेंट लेकर रहा हैं उत्राखन ओपन उनिवस्टी के दो तारिक्स जाने के परसों से एकजाम शुरू होने वाले हैं और BFSM के हम दो बुक का कंटेंट आपका डाज चुके हैं जिसमें आपका AECC हम ने अप्लोड कर दिया है और साथ में आपका BHL N101 हम अप्लोड कर चुके हैं बाई बुक हम हमेशा तयारी कराते हैं और आज फिर आपके लिए नया कंटेंट लेकर रहा हैं जो स्टुडेंट से भी तब कनेक्ट नहीं हुएं हिंदी मेरर से तो कनेक्ट हो जाईए क्योंकि हिंदी मेरर हमेशा आपके हल्प के लिए खड़ा रहता है और जो भी आपके वैरी होती है उसको जरुब पूरा किया जाता है आप भी अपनी वैरी बेज सकते हैं कुछ भी आप बात पूछ सकते हैं डोने उन्वेस्टी की बाते आपको बताए जाती है जितनी भी information होती है आप तक पहुंसती है श्रुदेर सुमन उत्राखन युनिवस्टी से सम्बंदित और उत्राखन ओपन युनिवस्टी से सम्बंदित सबकी playlist बनी हुई है उन playlist में question bank भी upload है उनको भी आप एक बार देख सकते हैं तो चलिए शुरू करते हैं रानितिक students के लिए तो कितनी unit हैं यहाँ पर आप देख सकते हैं कि 14 unit है सिर्फ इसका आप देख सकते हैं कि जो last year की book है वही नाम है वही paper है और same वही आपके बिलकुल units भी same है तो आपके जो previous question paper हैं उनसे ही आप तयारी कर सकते हैं अब आपका semester हो चुका है लेकिन जो yearly वाले students के ज उसे भी आप अपनी तियारी कर सकते हैं अब यहाँ पर हमें देखना है कि सिध्धान 75 एक सो एक युनिट देख लिए रानिति विग्यान विआनि सिध्धान रानिति दर्शन समाज विग्यानों के सांबें राजणी विघ्यान अध्यान करे कोई सी भी उनित छोड़नी नहीं चाहिए काफी स्टूरेंस इम्हें करते हैं क्योंब आप में तो सारा ही बता दिया क्षोड़ा तो कुछ नहीं तो इतना तो सारा हम अपने आपसे ही पढ़ लेते लेकिन मैं आपको बताती हूं उसमें की आप पढ़ना आपको सारा ही चाहिए, कुछ नहीं चोड़ना चाहिए, बाइचांस आपने शुरूर की 4 यूनिट कर ली, लाज की 4 यूनिट कर ली, पता चला बीच की यूनिट से आ गया, लेकिन हमें ज़ादा फोकस किस पर करना है, और थोड़ा हमें किसे पढ़ना है वो चीज हमें देखनी होती है एक्जाम टाइम पर तो ज़्यादा फोकस आप यूनिट 1 पर कीजिए यूनिट 2 पर कीजिए और यूनिट 3 पर कीजिए ठीक है यहां से प्रशने आपके तीनों यूनिट से 100% बनेगा इतना आप याद रख देखेगा फिर आते हैं आपकी फोर्थ यूनिट को सिर्फ आप गो तुरू कर लिजिएगा जो आपकी फाइफ यूनिट है यहां पर आप माक्सवादी उपागम को पढ़िएगा और वहवार वादी उपागम को जरू पढ़ लिजिएगा शिक्स यूनिट 100% करके फिर सेवन यूनिट में हम देख लेते हैं अभी मैंने चार यूनिट कहां कि इनको 100% करें और यहां से 100% कोशन बनेगा आपका सेवन यूनिट में आपकी राजे की उत्तपत्ति का सिधानत है द्याविया समाजिक समझोता विकास वैदे माक्सवादी सिधानत अब हम बात क करेंगे कि यह जितने भी टॉपिक हैं बहुत ही important है सारे टॉपिक अब इनमें से क्या important हम निकाल सकते हैं क्यों कि जितने भी topic है सभी important है तो इनको सभी को एक बार go through करके जाईएगा और लेकिन यहां पर राजे की उत्पत्ति के सिध्धान में एक तो द्याविया है एक आपका समाजी समझोता है एक विकासवादी है और एक मासवादी है निकि चार यहां पर इन्होंने सिध्धान दिये हैं अब इन चारों में से क्या important है तो आप मासवादी कर लीजे और दैपे कर लीजे दो तो आप करी लीजे बाकी इनको go through जरूर करके जाईए हो सकता है कोशन यहीं से पूछ लिया जाए आपसे आते हैं आठवी यूनिट पर इसमें बताये गए हैं राज्य के कारे के सिध्धान यहां पर उत्पत्ति के सिध्धान थे और यहां पर राज्य क्या आर्थ है प्रकरती है ततो है यह तो 100% करके जाईए प्रशन जरूर बनेगा त ठीक है तो इसको जरूर पढ़िएगा और साथ में आप फासी वात को पढ़ लिजिएगा बाकी को आप गोत्रू कर लिजिएगा नेक्स्ट टॉपिक है संपरभुत्ता की संकल्पना यह आपका 90% बन सकता है और यहां पर बहुलवादी सिध्धान यह भी आपका 90% बन सकत है और स्वतंतरता समानता का अधिकार यह भी गोत्रू आप जरूर कर लिजिएगा ठीक है तो यह कुछ टॉपिक है यह बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है शक्ति सकता फैद्धता इसमें शक्ति जरूर बढ़के जाईएगा ठीक है सक्ति से भी कोशन आपका बनेगा बा यानि के 14 में से आपकी मैंने 7 यूनिट तो यानि के आधास लेवस तो आप तयार करके जरूर जाईएगा अच्छे से और आधे को पढ़कर जाईएगा तो यह इस परकार से यह आपका थोड़ा सा मैंने बताया था अब यहाँ पर यूनिट वाइस थोड़ा सा देख लेत हैं कहीं बार ऐसा होता है कि मैं सारी यूनिट के लिए नहीं कर पाती हूं तो इसलिए मैंने शुरू में ही आपको 14 की 14 यूनिट बता दी हैं बाकि थोड़ा सा अंदर हम देख लेते हैं किस तरह के कोस्टन्स यहाँ पर बनेंगे तो पहला यूनिट में से राज राज रा रमपराबादी भी पढ़ लीजे आदोनिक भी पढ़ लीजे ठीक है दोनों ही विशेस्ता हैं आप पढ़कर जाईएगा तो यह दो से तीन टॉपिक यहाँ पर पढ़ सकते हैं फिर नेक्स्ट चलते हैं दूसरी यूनिट पर वहाँ देख लेते हैं कि किस तरह के कोस्टन आपके क्योंकि स्टार्टिंग की तीन यूनिट बहुत ही इंपोटेंट हैं और यहाँ से आपका 100% कोस्टन लिख लेगा अब हमें यूनिट वाइज देखना है कि किस तरह के टॉपिक यहाँ पर हैं और हमें क्या पढ़ना है कंटेंट तो देखना पड़ेगा जरूर कि क निए इससे तरह के कोशन बनेंगे कंटेंट में से तो चलते हैं दूसरी यूनिट की तरफ थोड़ा लेंदी है यह मैं आ चुके हैं तो में सब्सक करके चाहिएं जलते हैं थड़ यूनिट की तरफ थर यूनिट भी बहुत इंपोर्टेंट है इसलिए उसके बारे में भी थोड़ा सा बता देते हैं बाके उनिट हमने आपको बताई दी हैं कि आपको वहाँ पर क्या पढ़ना है यहां पर आप देख स रहे हैं दर्शन शास्त्र समाश चास्ति इ करी जाएगा यह भी 100% पूछा जाता है चलते हैं नेक्स्ट यूनिट पर फोर्थ यूनिट में देख लेते हैं और तुनिट में क्या यहां पर पूछा गया है वैसे तो उपर हम डिसकस कर चुके हैं यहां आप सिर्फ गोथ रूप कर लीजिए यहां पर इसे वरानितिक यहां से लेंदी कोशन निकल जाए सारे उपागम को एक बार जरू पढ़कर जाएगा उसकता है जुका तो यहां से यह कोशन उठा कर आपका बना दे कि कितने उपागम हैं तो सबके बारे में यह आप से पूछ सकते हैं यूनिट फाइप में आप देख रहे हैं माक्सवा सारा बताने के साथ साथ उसमें से इंपोर्टेंट भी निकालती हूं और सारा इसलिए कहती हूं इसको मैंने कहा ना कि इसको आप 100% फोकस कीजिए और यह जो तो टॉपिक आपको बता जाते हैं को बहुत रूप करने के लिए 50% इन पर भी आप फोकस कर लीजिए ठीक है ब